तो दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर ब्राउन कलर के बॉक्स और पेपर में ही क्यों होती है डिलीवरी और वहीं बॉक्स को अलग कलर में क्यों नहीं बनाया जाता है? तो आखिर इसके पीछे का राज क्या है? क्यों दोस्तों, पड़ गए ना सोच में? पर आप ज्यादा मत सोचिए, ये सब हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आजकल ऑनलाइन शॉपिंग का जमाना है, लोग घर बैठे बैठे अपनी जरूरत की चीजें ऑनलाइन ऑर्डर कर देते हैं, जो कोरियर के जरिए उनके घर पर आ जाती हैं। इससे ग्राहकों द्वारा ऑर्डर की गई उनकी मनपसंद चीजें उन्हें घर बैठे बैठे मिल जाती हैं। हालांकि आपके घर कोरियर हुए पार्सल को आपने अगर ध्यान से देखा हो तो वह एक ब्राउन कलर के बॉक्स में आता है। आपने यह भी नोटिस किया होगा कि जो कोरियर में डिब्बे आते हैं वो हमेशा ब्राउन कलर के ही होते हैं। क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यों ये डिब्बे हमेशा ब्राउन कलर के ही होते हैं? अगर नहीं तो आइए आज हम आपको इसके पीछे की एक अहम वजह बताते हैं। दरअसल कोरियर के बॉक्स जिसमें हमारे पार्सल आते हैं वो कार्डबोर्ड से बने होते हैं, वहीं कार्डबोर्ड पूरा का पूरा पेपर से बना होता है। अब आप यह बात तो जानते ही होंगे कि जो नेचुरल पेपर होते हैं उन्हें ब्लीच नहीं किया जाता है, इसी कारण से वो ब्राउन कलर के होते हैं। वहीं हम नेचुरल पेपर को ब्लीच करके व्हाइट करते हैं ताकि हम उस पर आसानी से लिख सकें। हालांकि हमें कार्डबोर्ड पर किसी चीज को लिखना नहीं होता है, इसलिए उसे व्हाइट करने में पैसे खर्च नहीं किए जाते हैं। और वहीं दोस्तों, Amazon और flipkart जैसी कंपनियां सामानों की ऑनलाइन बुकिंग की डिलीवरी के लिए जिन बॉक्स का इस्तेमाल करते हैं वे दरअसल कार्डबोर्ड बॉक्स ही होते हैं, क्योंकि कोरियर के लिए यूज होने वाले कार्डबोर्ड बॉक्स के लिए कोई ग्राहक एक्स्ट्रा पैसे नहीं देता है। तो दोस्तों, पेपर कॉस्ट को कम रखने के लिए कंपनियां ब्राउन बॉक्स में ही डिलीवरी करती हैं और जिन व्हाइट पेपर में हम लिखते हैं वो पेपर पहले ब्राउन ही होते हैं, पर उन पर ब्लीच करके उन्हें व्हाइट किया जाता है, जिससे हम उन पेपर पर जो भी लिखें वो आसानी से दिख सके। तो दोस्तों, अब तो आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे कि आखिर ऐसा क्यों किया जाता है। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।